Hello friends, my name is CA Rajni Aggarwal. कैसे हो आप सब लोग? Welcome to my new video. आज हमारी वीडियो का टॉपिक है कि why multiple attempt CA student struggling to get good job. क्या होता है, हम सीए तो बन जाते हैं, लेकिन अगर हमारे बहुत सारे अटेम्प्ट लगे हुए होते हैं ना, तो कहीं ना कहीं हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है जॉब लगने में। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना ज़रूरी होता है कि मल्टीपल अटेम्प्ट वाले को ही क्यों ज़्यादा दिक्कत होती है जॉब लगने में। तो उसके कुछ रीजंस होते हैं। तो सबसे पहले हम उन रीजंस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला रीज़न जो होता है उसके अंदर वो होता है पुअर आर्टिकलशिप। अगर आपकी आर्टिकलशिप अच्छी फर्म से नहीं हुई, आप ने काम आर्टिकलशिप में अच्छी तरीके से नहीं करा, सीरियसली आर्टिकलशिप नहीं करी, वो वन ऑफ द रीज़न होता है आपकी आर्टिकलशिप अच्छी नहीं लगने का। दूसरा रीज़न क्या हो सकता है, lack of knowledge and experience. आप जिस प्रोफाइल के लिए इंटरव्यू दे रहे हैं आपको उस प्रोफाइल की नॉलेज ही नहीं है या आपको उस प्रोफाइल का एक्सपीरियंस ही नहीं है। तीसरा क्या होता है, आपको तीसरा रीज़न क्या हो सकता है, आपको एक तो इंटरव्यू देने से ही फियर है। देखो ना, आपने लास्ट इंटरव्यू तो आर्टिकलशिप के टाइम पे दिया होगा, या आर्टिकलशिप के बाद अगर आपने कहीं पे एज अ पेज पेज असिस्टेंट काम करा है तो आपने इंटरव्यू दिया होगा, तो और अब देना है वो भी क्वालिफिके क्वालिफाई होने के बाद, तो कहीं ना कहीं एक फियर तो होता है यार, मतलब कैसे देंगे क्या करेंगे, तो एक ये रीज़न होता है। एक और रीज़न होता है कि आपने रिज्यूम ही नहीं अच्छे से बनाया। देखो रिज्यूम अच्छा होगा तभी तो शॉर्ट लिस्टिंग होगी, तो उसके लिए रिज्यूम बहुत अच्छा होना चाहिए। अगला रीज़न क्या हो सकता है कि आपको सबसे पहले तो यही नहीं पता कि मुझे कौन सी स्ट्रीम्स में जाना है, किस प्रोफाइल के अंदर मुझे जाना है। तो आप जौन सी प्रोफाइल, मतलब जिस प्रोफाइल के लिए इंटरव्यू निकलता है, जॉब निकलती है, आप उधर अप्लाई कर देते हो, तो वो भी एक रीज़न होता है क्योंकि अगर आपने ज़्यादा अप्लाई करा बट आपको उस प्रोफाइल का काम ही नहीं आता, तो आप कितना भी अप्लाई कर लो वहाँ से आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं होगी। दूसरा, उसके अलावा क्या रीज़न होता है कि आपकी आर्टिकलशिप में और अभी जब आप क्वालिफाई हुए हो तब उसके अंदर एक बहुत ज़्यादा गैप हो, हो चुका है, क्योंकि आपकी आर्टिकलशिप कंप्लीट हुई, फिर उसके बाद आप पढ़ाई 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 करते रहे, दो तीन साल लग गए सीए बनने में। तो आपने जब आर्टिकलशिप करी थी तब आपने जो काम करा था और अभी में काफ़ी सारी चीज़ें चेंजेस हो गई है, तो कहीं ना कहीं आपको एक्सपीरियंस नहीं है, तो ये भी एक वन ऑफ द रीज़न होता है आपकी जॉब नहीं लगने का। उसके अलावा कॉन्फिडेंस की कमी होती है हमारे अंदर, हमें लगता है यार सीए तो बन गए बट कुछ आता जाता तो है नहीं, तो कैसे जॉब लगेगी। और मैंने ना बहुत सारे स्टूडेंट से भी बात करी, उनको एक टाइम के बाद यही लग रहा होता है कि मैम मतलब हमारी एज इतनी हो गई है, हमें आता भी नहीं है, आर्टिकलशिप तीन साल पहले कंप्लीट हो गई थी, उसके बाद हमने कहीं पे काम भी नहीं करा, हमें कुछ नॉलेज भी नहीं है, हमें ये नहीं समझ में आ रहा कि हम प्रोफाइल कौन सी चूज़ करें, कौन सी प्रोफाइल हमारे लिए अच्छी रहेगी, या हम कैसे अपनी प्रैक्टिकल नॉलेज को इन्हांस करें। तो ये सारी जब चीज़ें नहीं होती ना, तो देखो जॉब कहाँ से मिलेगी। तो हमारे को सीए बनने के बाद अगर हमारे मल्टीपल अटेम्प्ट लगता है तो हमें काम करने की अपने ऊपर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि हमको किस प्रोफाइल के अंदर जाना है, तो सबसे पहले आपको ये क्लियर करना पड़ेगा। दूसरा, जब आपको पता चल जाए कि जिस किस प्रोफाइल में आपने जाना है तो आपको उसके लिए प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, आपको रिसर्च करना पड़ेगा, आपको अपने अंदर प्रैक्टिकल नॉलेज कहीं ना कहीं थोड़ी सी लानी पड़ेगी, आपको समझना पड़ेगा उस प्रोफाइल को। तो आपकी जो ये दो प्रॉब्लम है कि हम प्रोफाइल कौन सी चूज़ करें और ये कि अगर हमने प्रोफाइल सिलेक्ट कर ली तो आगे उसकी हम प्रैक्टिकल नॉलेज कैसे लगे, इसके लिए तो मैं आप लोगों को कुछ सजेस्ट कर सकती हूँ कि आपने अगर नाम सुना होगा थिंकिंग ब्रिज, एक बहुत अच्छी वेबसाइट है, वो बहुत अच्छे कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। उन्होंने अभी एक रिसेंटली निकाला है कि फ्री, मतलब आप अपनी प्रोफाइल चूज़ कर सकते हो कि आपको किस प्रोफाइल में जाना है। तो उन्होंने जितनी भी प्रोफाइल होती है, चाहे ट्रांसफ़र प्राइसिंग हो गई, इंटरनल ऑडिट हो गई, स्टैट ऑडिट हो गया, जीएसटी हो गया, और भी काफ़ी सारी प्रोफाइल है। तो उन्होंने हर प्रोफाइल की ना क्लासेस निकाली हुई है कि हर प्रोफाइल के अंदर काम क्या होता है, ताकि आप लोग ये अंडरस्टैंड कर सके कि आपको पर्टिकुलरली किस प्रोफाइल के अंदर जाना चाहिए। और जब आप उनकी वीडियो से ये अंडरस्टैंड कर लेते हो कि ठीक है आपको एक, एक पर्टिकुलर इस प्रोफाइल में जाना है, जैसे आपको जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्सेशन के अंदर जाना है, तो वो बहुत अच्छे प्रैक्टिकल कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं जहाँ पे आप प्रैक्टिकली सीखते हो कि बिग फोर के अंदर उस पर्टिकुलरली प्रोफाइल के अंदर काम कैसे होता है। तो आपके यहाँ से दो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। एक तो आपको ये पता चल जाएगा कि मुझे किस प्रोफाइल के अंदर जाना चाहिए, और दूसरी कि आपको उस प्रोफाइल के लिए जो भी प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए, जो भी काम सीखने की ज़रूरत है, जो आपको एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो भी आप सीख सकते हो। तो उनके बहुत सारे कोर्सेज भी अवेलेबल है थिंकिंग ब्रिज की वेबसाइट पे। और उसके लिए मैं आपको एक ये चीज़ और बता सकती हूँ कि आप आ, उनके जितने भी कोर्सेज़ हैं तो उस उन कोर्सेज़ के लिए आप मेरा कूपन भी यूज़ कर सकते हो, मेरा कोड भी यूज़ कर सकते हो, जिससे आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलेगा उनके कोर्सेज़ पे। मेरा कोड है RAJNI. मैं उनकी वेबसाइट का लिंक और अपना कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी, तो आप लोग वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। तो चलो ये बात तो हो गई कि हम कहाँ से कोर्स कर सकते हैं या हम कैसे प्रोफाइल चूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद क्या बात होती है, देखो जब कहीं ना कहीं आप अपने अंदर एक नॉलेज लेके आओगे, ठीक है, तो जो एक चीज़ थी ना कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम है, तो वो कॉन्फिडेंस लेवल अपने आप ही बिल्डअप होना स्टार्ट हो जाएगा। देखो हम इंटरव्यू से क्यों डरते हैं, हम इसलिए डरते हैं क्योंकि हमें नॉलेज ही नहीं है यार उस प्रोफाइल की। अब अगर इंटरव्यूअर हमसे क्वेश्चन पूछेगा, अगर हमने उस प्रोफाइल के अंदर काम ही नहीं करा, सीखा नहीं है, तो हम क्या जवाब देंगे? तो इस वजह से हमारा कॉन्फिडेंस लो होता है ना। अगर ये चीज़ें हम कर लेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। दूसरी चीज़, कहीं ना कहीं जब आप कोई कोर्सेज वगैरह करते हो ना तो आपको उस प्रोफाइल की अंडरस्टैंडिंग होती है। तो आपको जैसे लगता है कि यार मेरा, मेरी शॉर्ट लिस्टिंग तो हो गई, बट अब मुझे प्रिपेयर करना है। अब देखो प्रिपेयर भी हम कहाँ से करें? सपोज अगर आपकी इनडायरेक्ट टैक्सेशन प्रोफाइल के अंदर शॉर्ट लिस्टिंग हुई है और आपका इंटरव्यू होने वाला है, तो आपको दिमाग में यही रहेगा ना यार मैं कहाँ से पढ़ाई करूँ, क्योंकि अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, लेकिन जब बहुत कुछ अवेलेबल होता है ना तो हम ये भी कंफ्यूज हो जाते हैं यार कितना पढ़े, मतलब एक पर्टिकुलर प्रोफाइल जो है उसके बारे में कितना पढ़े। तो अगर आप कोई कोर्स लेके पढ़ते हो तो कहीं ना कहीं वो उस कोर्स में बहुत कंसाइज वे में सब कुछ होता है जो आपको एक इंटरव्यू क्लियर करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो उससे क्या होगा कि अगर आप बिग फोर वगैरह के अंदर उस पर्टिकुलर प्रोफाइल में इंटरव्यू दे रहे हो तो आप इतने तो कम से कम कैपेबल होंगे कि आप अपना इंटरव्यू वगैरह क्रैक कर सकोगे। उसके अलावा क्या बात आती है कि मैंने एक चीज़ ये और फील करी बच्चों से बात करके कि क्या होता है जब उनका एज जैसे बढ़ जाती है, थर्टी प्लस हो जाती है या थर्टी भी है सीए बनने के बाद, तो वो अक्सर कहते हैं कि मैम हमारे सीनियर्स ने हमें बोला कि इस एज में सीए करने का कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब अगर आप थर्टी प्लस करके सीए बनते हो तो वो चीज़ वेस्ट हो जाएगी, आपको जॉब नहीं मिलेगी। ये मैं I don't know कैसे इस चीज़ को आप लोगों के माइंड से क्लियर करूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो अगर ऐसा कुछ होता कि थर्टी प्लस के बाद सीए की कोई वैल्यू नहीं होती तो इंस्टीट्यूट एक क्राइटेरिया रखता कि आप थर्टी प्लस के बाद आप सीए का एग्ज़ाम दे ही नहीं सकते। सीए की वैल्यू के अंदर एज कभी भी मैटर नहीं करती है। तो प्लीज़ जो लोग ये बोलते हैं ना कि अगर आप थर्टी प्लस हो जाओगे तो आपको एक अच्छी जॉब नहीं मिलेगी या सीए बनने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये बिल्कुल गलत है। प्लीज़ ऐसी बातें फैलाना बंद करो, because जो बच्चे इस एज तक सीए कर रहे होते हैं ना, आधे बच्चे तो इसी से इतना ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं कि हमारी तो जॉब ही नहीं लग सकती, हमें सीए छोड़ देनी चाहिए। यार अगर आप लोग फाइनल तक आए हो, आपका कोई एक ग्रुप पेंडिंग है, तो आपको ज़रूर ज़रूर अपनी सीए को कंप्लीट ज़रूर करना चाहिए। सीए डिग्री जब आपको मिलेगी तो मैं आपको बोल सकती हूँ कि इस समय इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है, मार्केट के अंदर इतनी चीज़ें अवेलेबल है कि जिससे अगर आपकी आर्टिकलशिप के अंदर बहुत ज़्यादा गैप हो चुका है, मतलब आपकी आर्टिकलशिप तीन चार साल पहले ख़त्म हो गई थी और आपने उसके बाद कहीं काम नहीं करा, still you will get a good job and still आप लोग बिग फोर के अंदर प्लेस हो सकते हो। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो। देखो हमेशा अगर आपको काउंसलिंग लेनी होती है, मेंटरशिप लेनी होती है, तो किसी ऐसे इंसान से लेना प्रेफर करना जो उस चीज़ से गुजरा हो। आप अगर किसी की भी ऐसी वैसी बात सुनोगे ना तो आप कहीं ना कहीं हमेशा डीमोटिवेटेड फील करोगे कि नहीं यार मेरी जॉब नहीं लग सकती, मेरी जॉब। मेरे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिन बच्चों ने जो बच्चे सीए कर रहे थे, उनकी आर्टिकलशिप कंप्लीट हुई, उनको दो दो तीन तीन साल बाद उनके एग्ज़ाम्स क्लियर हुए और उनको नहीं पता था कैसे करना है। उन्होंने कोर्सेज करे, उन्होंने अपने अंदर ये नॉलेज लाए और आज वो कहीं ना कहीं बिग फोर के अंदर काम कर रहे हैं। मैं भी उनसे मिलती हूँ, इतना अच्छा लगता है कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं आपसे बात करना चाहती थी कि जैसे जब आपको आ, कोई कॉल आता है एचआर से कि ठीक है आप हम आपको शॉर्टलिस्ट करें इंटरव्यू के लिए, तो आप लोगों को कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए एचआर से बात करने के लिए, ये अंडरस्टैंड करने के लिए कि प्रोफाइल क्या है। देखो अगर आप एचआर से पूछ लोगे प्रोफाइल क्या है तो आप उस प्रोफाइल के लिए पढ़ सकोगे, आपको पता होगा कि मेरा जो इंटरव्यू होना है किस प्रोफाइल के अंदर होना है, तो आपको एक लिमिटेड चीज़ पता होगी। आप एचआर से ऐसे बात कर सकते हो कि आप मैम मुझे थोड़ा सा ब्रीफ बता सकते हो कि ये प्रोफाइल किस चीज़ से रिलेटेड है, क्योंकि देखो अगर आपको उस प्रोफाइल की नॉलेज होगी तो आपको उस प्रोफाइल को पढ़ने में, उस प्रोफाइल के लिए जो भी सपोर्टिंग मटेरियल चाहिए होगा वो ईजिली आप पढ़ाई कर सकते हो। और।